Parts of plant तो जो plant होता है उसके चार मेन पार्ट होते हैं रूट स्टेम लीफ और फ्लावर तो रूट का फ़ंक्शन क्या होता है कि जो plant होता है उसको सॉयल में वो फिक्स रखता है और जित वो वाटर और मिनरल होता है उसको सॉयल से लेके स्टेम में दे देता है। और स्टेम क्या करता है कि स्टेम जो होता है वो plant को सपोर्ट देता है और जो जितना भी वाटर और फ़ूड जो रूट ने मतलब प्रोवाइड करवाया था उसको वो बाकी के पार्ट्स में भेजता है plant के। उसके बाद जो लीफ होता है वो फ़ूड बनाता है plant के लिए और जो फ्लावर होता है वही फ्लावर ही बाद में जाके फ्रूट में बदल जाता है। और जो हम लोग जो plant के अलग अलग पार्ट्स को हम खाते हैं अलग अलग प्लांट्स के अलग अलग पार्ट्स को हम खाते हैं। तो जैसे रूट है तो कैरेट और रेडिश हम खाते हैं, वो रूट ही होता है। और स्टेम है तो जो शुगर केन और पोटैटो हमें मिलता है, वो भी वो स्टेम होता है। और लीफ का हो गया स्पिनच और कैबेज। और जो फ्लावर होता है उसका हो गया कलीफ्लावर और ब्रोकोली। और उसके बाद यहाँ पे आप ये फ़ोटो देख सकते हैं तो इसमें जैसे कि ये जो नीचे वाला पोर्शन है, ये रूट है और जो ये बीच में ये स्टेम है और ये लीफ है और ये फ्लावर है और ये फ्रूट है। तो क्या होता है कि जैसे यहाँ पे जो रूट होता है वो देखिए यहाँ पे पानी ले जाता है और स्टेम को देता है और सारे लीफ में दे देता है। और जो लीफ होता है उसका कलर हरा इसलिए होता है क्योंकि उसमें एक पिगमेंट होता है जिसको हम कहते हैं क्लोरोफिल। वो एक ग्रीन कलर का पिगमेंट होता है, इसीलिए लीफ ग्रीन कलर का होता है। और लीफ जो होता है वो फोटोसिंथेसिस प्रोसेस कैसे करता है? तो जो लीफ होता है वो कार्बन डाइऑक्साइड लेता है और सनलाइट लेता है और जो वाटर होता है जो प्रोवाइड करवाता है रूट वो भी लेता है और उसी से क्या होता है कि फोटोसिंथेसिस होता है और जो plant का फ़ूड होता है वो बनता है और जो plant का फ़ूड होता है वो कार्बोहाइड्रेट के फॉर्म में बनता है। और और जब फोटोसिंथेसिस होता है तब जो ऑक्सीजन होता है वो लीव plant प्रोवाइड करवाता है। So thanks for watching this video. Please like, share and subscribe our channel. Bye and have a nice day.